Hello friends, welcome to Student Pedia, St Xavier's College Ranchi. Class 11th entrance examination के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है। यहाँ पर काफ़ी लोग कंफ्यूज भी थे कि यहाँ पर एडमिशन जो है मार्क्स के बेसिस पे होगा या एंट्रेंस के बेसिस पे होगा। तो देखिए, मार्क्स जो है यहाँ पर मिनिमम आपके पास होने चाहिए, जो कि मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वाले वीडियो में बतला दिया आपको कि उससे कम अगर आपका है तो आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। तो बिल्कुल मार्क्स जो है ज़रूरी है आपके पास जो है आर्ट्स से तो फिफ्टी परसेंट और जो है साइंस से तो सिक्सटी परसेंट चाहिए होती है, और यहाँ पर जो है कॉमर्स से तो यहाँ पर आपको कुछ सब्जेक्ट में सिक्सटी परसेंट, बाकी में फिफ्टी भी है, तो आपका यहाँ पर काम चल जाता है। उसके बाद जो है आपको देखिए फॉर्म फिलअप करना होता है। फॉर्म फिलअप करने के बाद आपका एग्जामिनेशन होगा, जो कि यहाँ पर आपको देनी होती है St Xavier's College Ranchi में जाकर। उसके लिए प्रॉपर एडमिट कार्ड आएगा। फ़ोन से आजकल एग्जामिनेशन हो रहे हैं आपके। पहले जो है ओ एम आर शीट दी जाती थी और जो है पेपर में लिया जाता था, अब जो है चेंज हो गया है। अब आपके फ़ोन में ही एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाते हैं, जिसमें एम सी क्यू क्वेश्चन पूछा जाता है या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पर जो है पूछा जाएगा आपसे, और उसमें जो है 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने को मिलता है। एक घंटे का टेस्ट होता है, एक घंटे आपको दिए जाते हैं। एक घंटे में जो है आप देखेंगे आपको 50 क्वेश्चन बनाने को मिलता है। नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलती है पॉइंट ट्वेंटी फाइव की। पर मेरा सजेशन रहेगा आप जो है 50 के 50 अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा। सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं ज़्यादा अटेम्प्ट करने से। पर अगर आप यहाँ पर ब्लाइंडली अटेम्प्ट कर रहे हैं, आपको आता ही नहीं और अटेम्प्ट करें, तो ऐसे में नेगेटिव मार्किंग श्योर आपका होगा, तो ऐसे में अटेम्प्ट मत कीजिए। पर आपको फिफ्टी फिफ्टी लगे, आप फिफ्टी यहाँ पर जो है अटेम्प्ट करके आइएगा। आर्ट्स की बात करें, हिंदी, इंग्लिश, सोशल साइंस और जीके यहाँ पर पूछा जाता है। मैथ्स से क्वेश्चन नहीं होगा, यहाँ पर आपको जो है साइंस के क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे। हिंदी, इंग्लिश बेसिक ग्रामर, बहुत बेसिक ग्रामर होता है, जैसे हिंदी में विलोम शब्द, इंग्लिश में ग्रामर मिस्टेक्स बताइए, या टेंस वगैरह पूछ ले जाएंगे, जो कि आप नॉर्मली पढ़ते हैं। ग्रामर थोड़ा पढ़ लीजिएगा अगर आपको लगता है कि प्रॉब्लम हो सकती है एंट्रेंस एग्जामिनेशन में। उसके बाद सोशल साइंस, सोशल साइंस में वही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कौन है, हिस्ट्री में जो है कोई लड़ाई हुई थी उसकी डेट पूछ ली जाएगी, या आपसे हिस्ट्री के ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे जैसे आपको बता दूं आज़ादी कब मिली, फ्रीडम स्ट्रगल जो है, कॉन्स्टिट्यूशन कब बना, ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जो कि नॉर्मली पता होता है। अगर आपने बुक पढ़ी है तो बुक पढ़ लीजिएगा, सोशल साइंस की हिस्ट्री में फोकस कीजिएगा। ज्योग्राफी के कुछ क्वेश्चन देख लीजिएगा यहाँ पर झारखंड के कंटेक्स्ट में। झारखंड यानी यहाँ पर जो है मान लीजिए कोडरमा में जैसे कौन सा मिनरल मिलता है, यहाँ पर जो है कहाँ बॉक्साइट मिलता है, रांची यहाँ पर जो है कुछ अगर यहाँ पर को मिलता हो रिसोर्स वगैरह वो देख लीजिएगा। यहाँ पर कोल कहाँ पर मिलता है, बोकारो में, और जो है टाटा स्टील फैक्ट्री जो है वो कहाँ पर है, जमशेदपुर में है। तो ऐसे क्वेश्चन सोशल साइंस में पूछे जा सकते हैं, और क्वेश्चन जो कि रिलेटेड होंगे इंडिया से तो वो भी पूछा जा सकता है। जैसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि मैनेजमेंट सेक्स रेशियो जो है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको कहाँ देखने को मिल रही है। तो नॉर्मल क्वेश्चन जो कि आपकी एन सी ई आर टी बुक में है, क्लास टेंथ अच्छे से पढ़िए, क्वेश्चन मिस नहीं होगा, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा, श्योर रहेंगे। जीके, जीके में बतला दूं ओवरऑल यहाँ पर मिक्सअप रहता है क्वेश्चन। जीके में आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे जनरल नॉलेज जो कि कहीं ना कहीं आपके नॉलेज में ही बेस्ट होता है, जो आप पहले पढ़ेंगे। यहाँ पर जो है कुछ क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिए जाते हैं जो कि करंट से रिलेटेड होते हैं, जैसे झारखंड स्टेट जो है कब बनी, जेबियर जो है, जेबियर का स्टेब्लिशमेंट कब हुआ, st Xavier का, साथ में पूछ लिया जाएगा। अभी जो है गवर्नर कौन है अभी झारखंड के, अभी पूछ लिया जाएगा आपसे कौन सी रूलिंग पार्टी है, कौन पार्टी अभी रूल कर रही है, जेएमएम रूल कर रही है। फाउंडर जो है पूछ लिया जाएगा यहाँ पर जेएमएम का, झारखंड मुक्ति मोर्चा का पूछ लिया जाएगा। बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ है, तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, इसलिए आर्ट्स में आपको अच्छे से ध्यान देना है। कॉमर्स की बात करें, यहाँ बात करें तो कॉमर्स में भी सेम आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इंग्लिश में, जैसे इंग्लिश ग्रामर पूछ लिया जाएगा आपसे, ग्रामर मिस्टेक्स कौन से हैं, एरर कौन सा है, यहाँ पर ग्रामर में टेंस वगैरह, प्रीपोजिशंस वगैरह पूछ लिए जाते हैं, तो वो आपको टेंथ तक की ग्रामर अच्छे से कर लेनी है। सोशल साइंस में भी सेम जैसे आर्ट्स वाले क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वैसे पूछे, क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सोशल साइंस आपको करनी क्या है, यहाँ पर आपको पढ़ लेना है टेंथ की बुक अच्छे से, जिसमें आपका ज्योग्राफी और जो है यहाँ पर आपका इकोनॉमिक्स भी आएगा, उसे थोड़ा सा देख लीजिएगा। और यहाँ पर आपको देख लेना है सिविक्स और एस एस टी भी, काफ़ी लोग पॉलिटिकल साइंस भी बोलते हैं, तो वो आपको देख लेना है सिविक्स वगैरह। तो यहाँ पर सोशल साइंस के जो सब्जेक्ट होंगे पढ़ लीजिएगा। मैथ्स से क्वेश्चंस आएंगे, एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं, यहाँ पर टफ क्वेश्चन नहीं होता है। मैथ में जो है कैसे क्वेश्चंस आएंगे तो इसके लिए जो है आपको बता दूं, सिंपल क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है एमसीक्यू का, जो कि साइट पे, वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। एमसीक्यू क्वेश्चन जो है आपको बता दूं यहाँ पर ट्रिकी होते हैं, जो फार्मूला बेस्ड होते हैं, जैसे सर्कल का फार्मूला देके सर्कल से पूछ लिया जाएगा, या हो सकता है ट्राइंगल या रेक्टेंगल का क्वेश्चन दे दिया जाए, या अदर्स क्वेश्चंस होते हैं। मैं एक एग्जांपल के तौर पे बस बता रहा हूं आपको। मैथ के जो है फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ज़्यादा लंबा क्वेश्चन नहीं होता, प्रूफ करने वाला क्वेश्चन नहीं होगा, बस जो है आपके यहाँ पर जो है ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि देख कर बन जाए, फार्मूला पुट करें। जीके की बात करें, जीके जनरल नॉलेज आपका यहाँ पर किसी से भी हो सकता है, कंप्यूटर वगैरह भी जो कि आर्ट्स वाले में भी पूछा जा सकता है, कंप्यूटर वगैरह से भी हो सकता है, जनरल नॉलेज में जो है करंट से भी हो सकता है, जो कि मैंने बताया गवर्नर वगैरह जो है पूछ लेते हैं कई बार, तो वो आपको देख लेना है जीके में। जीके में जो है ज़्यादा यूज़ नहीं होता, इसलिए ज़्यादा कोशिश कीजिएगा जो है इस पर फोकस करने की। यहाँ पर जो है जीके में झारखंड से रिगार्डिंग भी आ सकते हैं, या करंट में कुछ हो रहा है तो वो भी आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर साइंस मैथ की बात करें तो English, maths, science, physics, chemistry और जीके आपसे पूछा जाता है। इंग्लिश यहाँ पर देखिए पचास क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, इसलिए आपको चिंता नहीं करनी। इंग्लिश से जो है आपका यहीं पास से दस क्वेश्चन हो सकता है, पाँच भी मान कर चलें आप। फिर मैथ्स से होगा, मैथ्स से बहुत से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं आपको दस से पंद्रह। साइंस जो है फिर आप साइंस में फिजिक्स केमिस्ट्री आप देख लीजिए, मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस मैं बता दूं फार्मूला बेस्ड होगा, इसलिए अच्छे से किताबें पढ़िए आप टेंथ की। और जो स्टडी मटेरियल मैं कोशिश करूंगा प्रोवाइड करने की, लास्ट ईयर की क्वेश्चन भी थी पर मेरे से डिलीट हो गई यहाँ पर, इसलिए जो है अभी प्रोवाइड नहीं कर पा रहा हूँ। अगर कोई प्रीवियस बैच के देख रहे हैं, अगर आपके पास क्वेश्चन हो तो बिल्कुल शेयर कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा अपलोड करने की। यहाँ पर जो है क्वेश्चन ट्रिकी होते हैं, कोशिश कीजिएगा कॉन्सेप्ट क्लियर रखने की, प्रैक्टिस जरूर कीजिए एमसीक्यू को, जो कि आपको इंटरनेट पे अवेलेबल है। एमसीक्यू चैप्टर वाइज आप करें, उसमें जो है कहीं ना कहीं आपका स्ट्रांग हो जाएगा।
फिजिक्स केमिस्ट्री में जो है एक मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी जिसमें टॉपिक्स चैप्टर के नाम बताए थे, वो आप देख लीजिएगा। जीके में वही आपके जो है पुराने जीके पूछे जाते हैं, जेवर कब स्टेब्लिश हुआ या झारखंड स्टेट, जैसे झारखंड स्टेट कब बना ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। कई बार जीके में जो है आपसे सब्जेक्ट के रिलेटेड जनरल नॉलेज पूछ दिए जाएंगे जिसमें कंप्यूटर के क्वेश्चन भी होते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जनरल नॉलेज जो है मैं कहूँगा आपसे बन जाएगी। साइंस बायोलॉजी सेम क्वेश्चन, बस बायोलॉजी आपका यहाँ पर जो है केमिस्ट्री बॉटनी एक एक्स्ट्रा हो जाता है और मैथ्स से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। फॉर्मूला वगैरह से जो है क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे, फुल फॉर्म वगैरह भी पूछ लिया जाता है कई बार, तो कोशिश करेंगे आप उसे कवर करने की। आप अच्छे से पढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है यहाँ पर, तो आसानी से आप जो है class 11 की एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेंगे। होप आपको समझ में आ गया हो। पूछना हो कुछ तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की। Thanks for watching, best of luck.